Eppelheim का नज़ारा देखते हुए मैं अंजलि आज आपको लेके जाऊंगी यूरोप के एक और देश France. France जर्मनी का एक पड़ोसी देश है और अभी हम जा रहे हैं France के खूबसूरत Haguenau सिटी। Haguenau सिटी की हिस्ट्री बहुत ही अनोखी है। पहले वो किसी और देश का हिस्सा था और आज वो France का हिस्सा है। तो चलिए जानते हैं Haguenau सिटी की हिस्ट्री और देखते हैं वहाँ के कुछ मज़ेदार हिस्टोरिकल प्लेसेस। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का व्लॉग। Haguenau सिटी Eppelheim से अराउंड एक सौ बीस किलोमीटर की दूरी पे है। जाते वक्त हमने देखे कुछ अच्छे नज़ारे, तो चलो देखते हैं वो नज़ारे। हम एंटर कर रहे हैं Haguenau सिटी और चलिए जानते हैं इसकी कुछ हिस्टोरिकल बातें। Haguenau सिटी जर्मन ड्यूक्स द्वारा स्थापित किया गया था। साल अठारह सौ सत्तर में फ्रैंको प्रूशियन वॉर में फ्रांसीसी हार के बाद Haguenau नए जर्मन साम्राज्य को सौंप दिया गया। Haguenau सिटी अठारह सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ अठारह तक यानी पूरे अड़तालीस इयर्स तक जर्मनी का हिस्सा रहा। पहले विश्व युद्ध के अंत में यह France का हिस्सा बना। Haguenau फॉरेस्ट France का सबसे बड़ा अविभाजित फॉरेस्ट है। यहाँ के हिस्टोरिकल चर्चेस और म्यूजियम इसे अट्रैक्टिव बनाते हैं। अब हम चलते हैं पार्किंग की ओर हमारी कार पार्क करने। कार को पार्क करने के बाद अब हम बढ़ते हैं सिटी की ओर।
हेलो दोस्तों, हम France के Haguenau सिटी में फाइनली पहुंच चुके हैं एंड आज हम ये सिटी को एक्सप्लोर करने वाले हैं। अभी वेदर काफ़ी अच्छा है, प्लेजेंट है, ठंडी हवाएं चल रही है। होप सो आप सबको पसंद आए। Stay with us.
ये Alsatian Museum है। ये म्यूजियम की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। यह स्थानीय ज़्यादातर ग्रामीण रीति रिवाजों, फर्नीचर और लोक कला के लिए समर्पित है। France में फाउंटेन का एक अलग ही महत्व है। प्राचीन रोमन काल में ये पीने का पानी उपलब्ध कराते थे। बाद में वे राजाओं के बागानों में शाही शक्ति का प्रतीक थे और आज यहाँ की सिटीज़ और पार्क को सजाते हैं। Haguenau सिटी की स्ट्रीट्स को एक्सप्लोर करते हुए हमने देखा एक Indian restaurant Palace de Taj Mahal, जहाँ का मेन्यू था इंडियन स्पाइसेस से बना पंजाबी फूड। दोस्तों, ये आप सामने देख रहे हो, ये है Haguenau सिटी का हिस्टोरिक सेंट जॉर्ज चर्च। चलते हैं चर्च के अंदर। सेंट जॉर्ज चर्च एक रोमन कैथोलिक चर्च है। ये बहुत ही पुराना चर्च है। ग्यारह सौ तैंतालीस में शुरू हुई चर्च की इमारत को बारह सौ के आसपास सपाट छत वाले बेसिलिक से बदल दिया गया, जिसमें हॉर्सो एबे आर्किटेक्चर और स्वाबिया के रोमन आर्किटेक्चर को प्रभावित किया गया था। साल बारह सौ पचास से बारह सौ तिरासी तक गोथिक स्टाइल में चर्च का विस्तार हुआ। एक बहुभुज गाना बजाने वाला यंत्र, ट्रांसेप्ट और अष्टकोणीय क्रॉसिंग टावर चर्च के साथ जुड़ा गया। उन्नीस सौ पैंतालीस में फ्रांसीसी क्रांति और शहर के आसपास लड़ाई के दौरान चर्च के कंस्ट्रक्शन और डेकोरेशन मटेरियल को काफ़ी नुकसान हुआ। अठारह सौ पैंतालीस में चर्च को emperor Frederick Conrad three, Rudolf और अल्ब्रेक्ट थ्री को दर्शाती नई स्टेन ग्लास खिड़कियां प्राप्त हुई थी। ये खिड़कियां उन्नीस सौ पैंतालीस के बम विस्फोटों से नष्ट हो गई। आज ये जो खिड़कियां आप देख रहे हो वो जैक्स ले सेवेलियर का काम है। फ्रेंड्स, ये Historical Museum है। Historical Museum की स्थापना साल उन्नीस सौ में हुई थी और उद्घाटन साल उन्नीस सौ पाँच में। ये Historical Museum होने के बावजूद आर्ट को उतना ही डेडिकेटेड है जितना हिस्ट्री को। दोस्तों, अब बढ़ते हैं हमारे अगले डेस्टिनेशन की ओर, जो कि है Haguenau सिटी का municipal theatre. Municipal theatre Haguenau city का एक इवेंट बिल्डिंग है, जिसे ईयर अठारह सौ बयालीस से अठारह सौ छियालीस के बीच में बनाया गया था। थिएटर को सिटी आर्किटेक्ट चार्ल्स मरीन द्वारा डिजाइन किया गया है।
Municipal theatre दो बालकनी वाला हॉल है जिसमें चार सौ बीस दर्शकों के लिए जगह है। ईयर नाइनटीन नाइंटी फाइव से ये बिल्डिंग एक हिस्टोरिक मॉन्यूमेंट माना जाता है। इसे रिनोवेट किया गया था साल दो हज़ार पाँच में। Haguenau सिटी को एक्सप्लोर करने के बाद हम गए वहाँ के बेकरी शॉप और हमने लिया bubble tea and coffee. Parking की ओर लौटते वक्त हमने देखी Haguenau सिटी के गार्डन में एक अनोखी चीज़। ये है यहाँ के लोगों द्वारा बनाया गया छोटे इंसेक्ट्स के लिए रहने का खूबसूरत घर। France से लौटते वक्त हम गए एक ग्रोसरी मॉल। वहाँ पे हमने देखे कुछ अलग किस्म के फ्रूट्स।
दोस्तों ये ग्रेप फ्रूट है, ऑरेंज से काफ़ी साइज़ उसकी बड़ी है। इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा सॉर होता है, खट्टा होता है। फ्रेंड्स ये देखिए, ये पमलोस है, पमलोस चाइनोस, ये बेसिकली चाइना से पाया जाता है। It's a mix of orange and grapefruit and it's kind of sweet taste.
दोस्तों ये था मेरा आज का व्लॉग और आने वाले व्लॉग में हम एंजॉय करेंगे हाइडलबर्ग सिटी का ऑटम फेस्टिवल। दोस्तों आज का मेरा व्लॉग अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ उसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें मेरी channel A R Creative and press bell icon to get notification of my upcoming videos.